Hello guys, what's up, welcome in Qphix. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक टेस्टर के बारे में। ये आप देख सकते हैं एक टेस्टर हमारे सामने रखा हुआ है, इसको हमने बनाया है और ये एक प्रोग्रामेबल टेस्टर है। इसको UVW tester और एनालाइज़र भी आप कह सकते हैं। इसके अंदर ये क्या काम आएगा, तो इसका जो काम है वो बेसिकली यहाँ पर किसी भी PCB का आउटपुट को ये डिटेक्ट करके आपको बता देता है कि आउटपुट आ रहा है कि नहीं। ये सॉफ्टवेयर ऑपरेटेड है, मतलब इसके अंदर जो भी ये डाटा आपको दिखाएगा, पहले ये डाटा इनपुट लेगा और उसको आउटपुट में आपको इस एलईडी के थ्रू यहाँ पर दिखाएगा। अभी होता क्या है कि जो UVW tester हम लोग बना रहे थे या जो भी लोग यूज़ कर रहे थे, उसके अंदर क्या था कि छः एलईडी को ला करके और यहाँ पर लगा दिया जाता था रजिस्टर की मदद से, जिससे कि कुछ मिली सेकेंड के लिए यहाँ पर जो आउटपुट है वो आता था और फिर वो चला जाता था। तो उस समय वो देख नहीं पाते थे कि कौन सी आउटपुट आया या कौन सा नहीं आया, जो भी है। तो यहाँ पर ये जो टेस्टर है ये क्या करता है कि इनपुट तो ले लेता है पहले, और जब तक ये इनपुट आएगा इसके अंदर तब तक तो ये एलईडी जो भी इनपुट आ रहा है उसके हिसाब से चला देगा, और उसके बाद जब इनपुट चला जाएगा पीछे की तरफ से, क्योंकि कंप्रेसर तो लगा हुआ होगा नहीं अभी, जैसा कि आप देख सकते हैं इस पीसी में कंप्रेसर है नहीं। अगर कंप्रेसर नहीं है तो ये एलईडी, ये जो इसका आईपीएम है एक बार आउटपुट देगा, आउटपुट देने के बाद ये एरर दे देगा कि कंप्रेसर जो है यहाँ पर नहीं है। तो ये जो टेस्टर है आपको बता देगा कि कंप्रेसर चलने के लायक जो फेस है वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। अगर यहाँ पर ये जो छः एलईडी दिख रहे हैं आपको, ये छः एलईडी आईपीएम के अंदर लगे छः आईजीबीटी के आउटपुट को बताती है। इसके अंदर देखेंगे तो लाइट की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हमने किस तरीके से रखी है, ये LED one two three four five six LED लगी हुई है यहाँ पर। फर्स्ट वाली एलईडी यहाँ से चालू होगी, अगर आप इसको इस तरीके से रखेंगे सीधा तो फर्स्ट एलईडी यहाँ से स्टार्ट होगी। ये U V W, U V W हो गया, फिर UVW हो जाएगा, UVW plus है ये तीनों, और ये UVW minus है। मतलब आमने सामने की जो एलईडी है वो उसी फेस की प्लस और माइनस होगी। जैसे कि मान लीजिए ये आपका देख सकते हैं, ये फर्स्ट एलईडी मैंने बताया आपको, ये आपका यू है, you plus, इसके ठीक सामने यू माइनस हो जाएगा, फिर ये वी प्लस है, ये वी माइनस, ये डब्लू प्लस, डब्लू माइनस। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है लाइट की कॉन्फ़िगरेशन है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो छः एलईडी है इसके अंदर के छः आईजीबीटी का स्टेटस हमें बता देती है कि आउटपुट जो है या जो छः आईजीबीटी है वो ठीक है या नहीं, जैसा भी आप इसको कंसिडर करें। इसके अंदर इसको टेस्ट करने के लिए अभी देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक सैमसंग की PCB का यूज़ किया है, ये रेफ्रिजरेटर की PCB है।
इसको अभी जो ये टेस्टर है ये बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है। तो सबसे पहले इसको हम सप्लाई देंगे और सप्लाई देने के लिए मैं यहाँ पर देख सकते हैं इसमें केबल लगती है, ये जो जैक है यहाँ पर, इस जैक में ये केबल आपको लगानी है, ये वी थ्री केबल है, इसको यहाँ पर कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी है। ये इसकी देख सकते हैं एक बार लाइट इस तरीके से जली क्लॉकवाइज और वापस इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज जली है। इसका मतलब ये है कि इसमें जो ये अभी रेडी है पल्स लेने के लिए, मतलब जो भी इनपुट आएगा उसको लेने के लिए भी तैयार है और ये अभी स्टैंड बाई मोड पे है। जिस तरीके से इसको इनपुट मिलेगा ये आपको एनालाइज करके आउटपुट दिखा देगा। अब यहाँ पर इस पीसीबी से हम इसको टेस्ट करेंगे कि अभी इसमें जो भी आउटपुट निकलता है, हमारे तीन आउटपुट निकलते हैं, छः जी को मिला करके जो हमारे आउटपुट बनते हैं थ्री फेस, वो हमारे इस, इस जैक से आउटपुट होते हैं कंप्रेसर के लिए। अब कंप्रेसर ख़राब है या नहीं है उसी के लिए तो इसको बनाया गया है कि टेस्ट हो जाएगा पीसीबी ठीक है या कंप्रेसर। तो अभी हम इस पीसीबी को सप्लाई देंगे और देखते हैं कि इससे जो आउटपुट निकलता है हमारे कंप्रेसर के लिए वो ठीक तरीके से निकल रहा है कि नहीं। तो मैं इसको यहाँ पर जो है कनेक्ट करने जा रहा हूँ। मैंने इसको देख सकते हैं कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर जो है अभी हमारी सारी एलईडी ग्लो हो गई है। इसका मतलब इसके जो छः आई अंदर लगे हुए थे आईपीएम के, उसको इनपुट भी मिल रहा है और वो आउटपुट भी कर रहा है। तो यहाँ पर छः एलईडी ने हमारे स्टेटस बता दिए हैं आईजीबीटी के। अभी इसका मतलब ये है कि ये जो है कंप्रेसर चलाने के लिए अभी रेडी है, मतलब जो भी आप यहाँ पर अब कंप्रेसर लगाएंगे वो इसका स्टार्ट हो जाएगा। आईपीएम भी इसका ठीक है और आईपीएम को जो छः सिग्नल मिलते हैं वो भी हमारे ठीक है। ये जो UVW tester हमने बनाया है ये रियल टाइम आपको डाटा भी दिखा देगा, मतलब जो अब जब तक इसके अंदर इनपुट आएगा तब तक ये आपको इनपुट दिखाता रहेगा और जब इनपुट चला जाएगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं इसमें कंप्रेसर तो है नहीं, तो इसने एक बार आउटपुट दे करके यहाँ पर एरर इंडिकेटर जो है इसका ये ब्लिंक कर रहा है, मतलब अभी आउटपुट बंद हो गया है। तो ये अभी वो डाटा दिखा रहा है जो इसने इनपुट में लिया था पहले, जब इसमें इनपुट आया था और इससे आउटपुट निकला था। तो अभी इसका कनेक्टर हमने हटा दिया, तो देख सकते हैं ये जो है अभी यहाँ पर इस तरीके से जो है डाटा को सेव करके आपको एलईडी के थ्रू दिखा देता है। अब इसको दोबारा से नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए देख सकते हैं इसमें यहाँ पर एक बटन है और ये आपको आर्डिनो के साथ ही मिल जाएगा बटन। इस बटन के अंदर यहाँ पर ये डिस्कनेक्ट हो गया, इसको कनेक्ट कर लेता हूँ मैं दोबारा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर ये जो बटन आपको दिख रहा है, ये बटन इसका रीसेट का बटन है। इससे प्रोग्राम डिलीट नहीं होगा, बस रीसेट हो जाएगा। तो इसको जब हम दबाते हैं एक बार तो ये देख सकते हैं ये रीसेट हो गया दोबारा, ये दोबारा से डाटा लेने को तैयार है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर जो तीन वायर हमने लगाए थे, ये तीनों वायर UVW के थे, तो हमने इसको यू रखा है, इसको वी और ये डब्ल्यू, आपको भी इसी तरीके से रखना है। और यहाँ पर इसके अंदर भी आप देख सकते हैं, तो इसके अंदर भी UVW लिखा हुआ है। तो ये अभी जैक टू जैक हमने कनेक्शन किए हैं, बाकी आप अपने हिसाब से इसको बॉक्स के अंदर फिट कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसमें जैक लगा सकते हैं, अपने हिसाब से आप इसका कनेक्शन कर सकते हैं। अब अगर मैं इसका यहाँ पर एक ये निकाल देता हूँ वायर, और एक वायर निकालने के बाद अब इसके अंदर एक जो फेस है वो मिस हो गया है और एक फेस में मिस होने की वजह से यहाँ पर जो हमारी एलईडी है वो हमें किस तरीके से बताएगी कि कौन सा फेस आ रहा है या नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर हमने ये यू वाला वायर निकाल दिया है। पहला वाला यू था इसके अंदर, सप्लाई इसकी निकाल देता हूँ मैं, एक सेकेंड, सप्लाई निकाल दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है ये यू वाला फेस है और यू वाला जो फेस है इसका वायर हमने निकाल दिया है। और वायर निकालने के बाद अब इसको दो ही फेस मिलेंगे। अब अगर इसको दो ही फेस मिलेंगे तो क्योंकि छः आई जी बी टी से हमारे तीन आउटपुट निकलते हैं, तो यहाँ पर इसके अंदर टोटल फोर एल ई डी जलनी चाहिए, क्योंकि दो एल ई डी बंद रहेगी। तो मैंने यू वाला निकाला तो ये you plus और ये यू माइनस है, ये दोनों एल ई डी बंद होनी चाहिए, ये चारों एल ई डी आपकी जलनी चाहिए। अगर ये चारों एल ई डी जल जाती है इसका मतलब ये है कि ये जो टेस्टर है वो ठीक से काम कर रहा है और आपका एक फेस मिसिंग जो है वो आपको दिखा भी रहा है। तो इसको अभी हम लोग दोबारा सप्लाई देते हैं बोर्ड को। सप्लाई हमने लगा दी है। सप्लाई लगाने के बाद हम देखते हैं कि इसके अंदर जो थी हमारी ये दोनों एलईडी अभी बंद है, जो कि you plus और यू माइनस थी। तो देख सकते हैं यू वाला वायर तो बाहर है, जिसकी वजह से इसने बता दिया कि भैया आपके जो दो फेस है वही आ रहे हैं, बाकी एक जो फेस है वो मिसिंग है। तो इस तरीके से जो है अगर आपका आईपीएम ख़राब हो जाता है या आउटपुट नहीं देता है तो आप इससे पता कर सकते हैं। अब रही बात कि आप इसको बनाएंगे कैसे या जो भी इसको बनाना चाहते हैं वो किस तरीके से इसके कनेक्शन करेंगे, तो मैं पहले तो इसकी सप्लाई निकाल देता हूँ और सप्लाई निकालने के बाद यहाँ पर जो है इसको हम लोग साइड में कर लेते हैं। टेस्ट हमने कर लिया है इसको। अभी इसको प्रोग्राम करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर हमने देख सकते हैं इसको प्रोग्राम करने के लिए यूज़ में लिया है ये अर्डिनो। तो एक तरीके का ये माइक्रो कंट्रोलर है, इसके अंदर हम पिन को प्रोग्राम कर सकते हैं, किसी को भी इनपुट किसी को भी आउटपुट बना सकते हैं। तो ये देख सकते हैं थर्टी पिन का ये एक एमसीयू आप इसको मान सकते हैं। इसके अंदर यहाँ पर और क्या कंपोनेंट यूज़ किए हमने, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल हमने यहाँ पर सिक्स रजिस्टर यूज़ की गई है फोर्टी सेवन के की वन वाट में। और ये जो रजिस्टर हमने यहाँ पर यूज़ की है, इस रजिस्टर के अगर आप देखेंगे तो मैंने इसको यहाँ पर पैरेलल में यूज़ किया है। पैरेलल में यहाँ पर फोर्टी सेवन के की हमने टोटल जो छः रजिस्टर थी इसको पैरेलल में करके यहाँ पर तीनों इनपुट इसके अंदर दिए हैं। यहाँ पर आप देखते हैं सिक्स फोटो कपलर्स हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं। फोटो कपलर के नंबर की बात करें तो यहाँ पर जो मैंने नंबर यूज़ किया है ये टू फाइव सिक्स वन है फोटो कपलर। आप इसकी जगह, मेरे पास ये था, आप इसकी जगह और भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी नंबर्स में आपको अवेलेबल हो जाएगा ये। उसके बाद हमने यहाँ पर total six L E D five M M में टू वोल्ट की एल ई डी है ये रेड कलर की। आप इसकी जगह ब्लू लगाइए, येलो लगाइए और जो आपकी इच्छा हो वो लगाइए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एलईडी के लिए करंट लिमिटिंग रजिस्टर हमने यहाँ पर यूज़ की है थ्री थर्टी ओम्स की। और इसके इस बात आप देख सकते हैं कुछ कैप्चर यूज़ किए हैं, कुछ रजिस्टर यहाँ लगे हुए हैं। तो ये तो एक रफ़ हमने यहाँ पर बनाया है। इसको बनाने के बाद आप अपने हिसाब से इसको बॉक्स के अंदर फिट कर सकते हैं। अब इसको, इसके जो कनेक्शन है उसका डायग्राम जो है आपको कहाँ से मिलेगा, तो डायग्राम के लिए सबसे पहले आप अपने जो भी आप डिवाइस यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर प्ले स्टोर पे आप जाएं और सर्च बार में यहाँ पर Qphix ट्रेनिंग यहाँ पर डाल दें। Qphix जो ट्रेनिंग है वो एप्लीकेशन यहाँ से आपको डाउनलोड करनी है। तो हमने ऑलरेडी यहाँ पर जो है वो डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ पर ओपन का जो है ऑप्शन आ रहा है, आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। तो डाउनलोड करने के बाद जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लें। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर थ्री डॉट्स आपको मिलेंगे। थ्री डॉट पे आप क्लिक करें और थ्री डॉट पे देखेंगे तो यहाँ की तरफ नीचे की तरफ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आर्डिनो सॉफ्टवेयर्स का। आर्डिनो सॉफ्टवेयर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप करना है वो आपको बता दिया गया है। तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलते हैं, एक ओपन डायग्राम का और एक डाउनलोड सॉफ्टवेयर का। तो हमें सबसे पहले डायग्राम की ज़रूरत है, तो हम डायग्राम को ओपन करेंगे और यहाँ से आप देखेंगे तो हमें यहाँ पर जो पूरा इसका जो डायग्राम है वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जो भी कंपोनेंट हमने इसके अंदर यूज़ किए हैं और उसकी जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। और जिस तरीके से यहाँ पर इसमें हमने कनेक्शन किया है इनपुट और आउटपुट, उस तरीके से ही आपको यहाँ पर कनेक्शन करने हैं, नहीं तो आपका जो प्रोग्राम है वो काम नहीं करेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने देख सकते हैं इसके अंदर बैटरी का भी ऑप्शन दे रखा है, लेकिन अभी इसको जो हमने ऑन किया था वो केबल के थ्रू ऑन किया था, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी इसमें कोई भी बैटरी वगैरह अटैच नहीं की है। लेकिन जो भी इसको बनाएगा वो इसको फील्ड में लेके जाएगा तो वहाँ पर आपको जो है इसके अंदर एक लिथियम आयन बैटरी जो है इसको अटैच करनी है इसके साथ, और उसको चार्ज करने के लिए इस तरीके का बीएमएस मॉड्यूल आपको लगाना है। तो ये देख सकते हैं बीएमएस मॉड्यूल यहाँ पर बता दिया गया है कौन सा लगाना है, जिससे कि आप उसको चार्ज कर पाएंगे और इसको एक पोर्टेबल डिवाइस बना पाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं जो भी हमने यहाँ पर डायग्राम्स में वैल्यू दिखाई है रजिस्टर की वो आपको दी जाएगी। अभी ये लोड नहीं हो रहा है ठीक से, ये देख सकते हैं लोड हो रहा है अभी, तो ये लोड हो जाएगा। ये नेट के आ, मतलब इंटरनेट से चलता है ये एप्लीकेशन जो है, तो अभी जिस हिसाब से नेट चल रहा होगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पर जो है वो क्वालिटी मिल जाएगी। तो इस तरीके से जो है वो आपको डायग्राम मिल जाएंगे और कनेक्शन आपको इसको देख के कर लेने हैं, जो कंपोनेंट हमने यूज़ किया है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अब डायग्राम के बाद आपको चाहिए सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर जो है आपको देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड सॉफ्टवेयर का, तो आप इस पर क्लिक करें और यहाँ से ये आपको ले जाएगा सीधा यूआरएल पर। और यहाँ पर देख सकते हैं कि एक फ़ाइल डाउनलोड हुई है, क्लिक करते ही तो यहाँ पर जाएंगे, डाउनलोड्स में जाकर देखेंगे तो एक जो फाइल है वो यहाँ पर डाउनलोड हो गई है। और ये जो फाइल डाउनलोड हमने की है इस वाली फ़ाइल को हमें अपलोड करना है इसके अंदर। और क्योंकि अब बात आई अपलोड करने की, तो इसके लिए कोई भी लैपटॉप और कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, हम मोबाइल से ही प्रोग्राम करेंगे इसको। तो मोबाइल से प्रोग्राम करने के लिए हमें इस आर्डिनो की जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना पड़ेगा अपने डिवाइस में।
तो इसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो एप्लीकेशन जो है आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अर्डिनो ड्रॉइड नाम से एक एप्लीकेशन आपको मिलेगी। लेकिन ये जो हमारे डिवाइस में ये एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं कर रही है, हमारा हायर वर्जन पे सेट है डिवाइस, तो ये जो एप्लीकेशन है लोअर वर्जन पे है, इस वजह से जो है इससे काम नहीं करी। तो हो सकता है कि ये वाली प्रॉब्लम आपको भी देखने के लिए मिले। तो इससे बढ़िया है कि आप जो है इसको सीधा क्रोम से डाउनलोड करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस जगह पर आपको सर्च करना है अर्डिनो ड्रॉइड। अर्डिनो ड्रॉइड डाउनलोड करना है आपको यहाँ पर। तो देख सकते हैं अप टू डाउन एक वेबसाइट है, उसी वेबसाइट से आपको इसको डाउनलोड करना है। और यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। और डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड होने लग जाएगी। तो वेट करते हैं इसका डाउनलोड होने का। देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है, इसको अपन ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पर ये दिखा रहा है कि एक मिनट में जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको डाउनलोड होने का वेट करते हैं इसका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। इसको हमें क्लिक करके इंस्टॉल करना है, तो इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और अभी जो है ये हमारे डिवाइस में इंस्टॉल हो जाएगा। और यहाँ पर ओपन पे क्लिक करके इसको हम लोग सेटअप कर लेते हैं। इसको स्किप कर दीजिए सबको, अलाउ पे क्लिक करेंगे और ये जो अर्डिनो ड्रॉइड है यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि इसके बाद इस जगह पर ये थ्री डॉट आपको दिख रहे हैं, तो थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पर देख सकते हैं स्केच का ऑप्शन आ रहा है फर्स्ट ऑफ फर्स्ट नंबर पर, तो स्केच पे क्लिक करेंगे और स्केच के बाद यहाँ पर थर्ड ऑप्शन ओपन फ्रॉम पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है डिवाइस का, तो डिवाइस में हमको जाना पड़ेगा और इसमें जाएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आया है, इस पर क्लिक करेंगे। तो जो फाइल हमने डाउनलोड की थी आ, हमारे उससे एप्लीकेशन से, वो वाली जो फाइल है उसको हमने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ से इसको हम लोग क्लिक करेंगे और इस राइट वाले निशान पे क्लिक करके इसको हम ले जाएंगे सीधा यहाँ पर। तो जो भी डेटा हमने बनाया था वो यहाँ पर आ चुका है। अब इस डेटा को हमें वेरीफाई करना पड़ेगा। तो वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर कंपाइल करना पड़ेगा। इसको कंपाइल करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है कंपाइल का, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है कंपाइल स्टार्ट हो चुका है।
और ये ख़त्म भी हो चुका है। और ये जो ऑप्शन होता है, ये जो कोड में अगर कोई एरर होगा तो वो हमें बता देता है कि कोई एरर है बोल करके। तो अभी डाटा जो है वो बिल्कुल ठीक है। और उसके बाद अब हमें यहाँ पे आर्डिनो को कनेक्ट करना है। तो आर्डिनो को कनेक्ट करने के लिए हमें इस तरीके की केबल चाहिए होगी। देख सकते हैं आप, यहाँ पर हमने इसको ओटीजी की मदद से कनेक्ट करना है मोबाइल से। और ये जो है आपका, ये आपका वी थ्री कनेक्टर होगा जो कि आपका आर्डिनो से कनेक्ट होगा। तो यहाँ पर इसको हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से। ये हमने कनेक्ट कर दिया और इसका जो दूसरा एंड है उसको हमें कनेक्ट करना है स्मार्टफोन के साथ। तो हम इसको यहाँ पर जो है वो कनेक्ट कर देते हैं। अब इसके अंदर तो ऑलरेडी डेटा है हमारे पास इस वाले टेस्टर में, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। तो अब हमें सबसे पहले सेलेक्ट करना है कि जो भी हम यहाँ पर आर्डिनो यूज़ करने वाले हैं वो कौन से टाइप का है। तो यहाँ पर आप देखेंगे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पर सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे बोर्ड कौन से टाइप का है। आर्डिनो हम लोग यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं तो आर्डिनो पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं ये सारे आर्डिनो के ऑप्शन है। तो हम यहाँ पर जो यूज़ कर रहे हैं वो है हमारा eight mega three twenty eight C S three forty G old version हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। ये सेलेक्ट हो चुका है बोर्ड अभी। अब उसके ठीक बाद में हमें सबसे पहले ये सेलेक्ट करना पड़ेगा इसका कि जो भी हम लोग अपलोडर यूज़ कर रहे हैं वो कौन से कैटेगरी का है। तो हमें यहाँ पर जाना पड़ेगा सेटिंग में, दोबारा ऐप सेटिंग में जाएंगे और सबसे नीचे यहाँ पर जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोडर पे जाएंगे इस पर। अब ये देख सकते हैं नीचे वाले ऑप्शन पे सेट हो रखा है, तो हमें इसको सेट करना है बीच वाले ऑप्शन पे। तो बीच वाले पे मैंने सेलेक्ट कर दिया है। अब ये डाटा जो है वो इसमें अपलोड करने के लिए तैयार है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड का ऑप्शन आ रहा है, अपलोड पे हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे। अपलोड करते ही इसको ओके कर देंगे और अब जो है ये डाटा हमारे इस आर्डिनो के अंदर प्रोग्राम हो चुका है। तो ये देख सकते हैं इतना प्रोग्राम हो गया है। अभी ये जो रेडी है आपका UVW tester काम करने के लिए। तो देखा आपने इस तरीके से जो है आप इसको इजीली प्रोग्राम कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसकी एक्यूरेसी की। तो ये जो UVW tester है ये काफ़ी एक्यूरेट है अपने काम को लेकर के, लेकिन फिर भी आपको इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट जो है वो डिपेंड नहीं होना है। कभी-कभी सौ में दस PCB के अंदर क्या होता है कि कंप्रेसर के लिए जो आउटपुट आता है वो इतनी जल्दी आके चला जाता है, या फिर उसका जो बूट स्टेप कैप्चर होता है वो चार्ज नहीं हो पाता, तो हाई साइड IGBT on भी नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो आउटपुट है उसमें एलईडी जो है वो पूरी ग्लो भी नहीं करती है। ये जो टेस्टर है ये जो इनपुट में होगा वही आउटपुट में देगा। अगर इनपुट में फेज़ दो ही आएंगे तो दो ही आउटपुट दिखाएगा आपको।
तो आप जो है टेस्टिंग अगर आप करते हैं PCB की तो आप कंप्रेसर पे कीजिए, क्योंकि मुझसे भी काफ़ी लोगों ने पूछा सर आप क्या यूज़ करते हैं टेस्टिंग के लिए, तो मैं कंप्रेसर ही यूज़ करता हूँ। अभी UVW tester मैंने बनाया है तो मैं इसको यूज़ करूँगा अभी, और अगर मुझे इसके अंदर कोई कमी लगेगी तो मैं उसको सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू जो है वो फिक्स करने की कोशिश करूँगा। और अगर मैं करता हूँ तो आपके जो हमारे एप्लीकेशन है उस पर मैं डाल भी दूंगा सॉफ्टवेयर, आप भी इसको जो इसी तरीके से वापस से जो है अपडेट कर सकते हैं सॉफ्टवेयर के थ्रू। तो आई होप आपको ये जो वीडियो थी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपने वीडियो लास्ट तक देखा है तो थैंक यू सो मच।